तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम EOT crane के रिमोट के बारे में समझेंगे। इसकी रिमोट की वायरिंग कैसे करते हैं अपने पैनल के साथ, कॉन्टैक्टर के साथ, वही आज इस वीडियो में समझाऊंगा मैं। तो आप जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक EOT crane के रिमोट को दिखाया हुआ है मैंने। इसमें स्टार्ट स्टॉप पुश बटन और उसके अलावा छः और पुश बटन है हमारे सारे मोटर्स के लिए। देखिए स्टार्ट पुश बटन जैसे ऑन करते हैं ये होल्ड हो जाता है, ऑफ दबा देंगे तो होल्ड टूट जाता है वो। तो इसमें मतलब कि होल्ड सर्किट बनाने की ज़रूरत नहीं है और सारे अपने नॉर्मल पुश बटन हैं। तो फ्रेंड्स अभी अब इसको ओपन कर लिया मैंने। ओपन करके आप देख पा रहे हैं सारे कॉन्टैक्ट्स पुश पुश बटन जैसा नहीं है, ये थोड़ा दूसरे टाइप का सिस्टम है इसमें। ये इसमें क्या होता है कि जैसे हम ऑन का पुश बटन ऑन करते हैं, प्रेस करते हैं, तो वो प्रेस ही रह जाता है, मतलब वो, वो चिपका रह जाता है कॉन्टैक्ट। जब इसको ऑफ का दबाते हैं तो फिर वो टूट जाता है। तो सिंपल आपको एक फेज़ का और वायर दे देंगे 110 वोल्ट का, तो इसे सारा हमारा एनओ और एनसी कंप्लीट हो जाएगा। इसमें वायरिंग और ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी आपको देख पा रहे हैं, ऑन किया मैंने, अब इसको दबाऊंगा तो छूट जाएगा, कॉन्टैक्ट छूट जाता है ये। तो फ्रेंड्स ये आगे जो पुश बटन हैं इसमें सिंपल जो भी हमारे कॉन्टैक्टर है अप डाउन का वहाँ कनेक्शन कर देना है। तो चलिए इसकी वायरिंग समझते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स ये पहला जो सबसे पॉइंट है, यहाँ पे हम अपना 110 वोल्ट डाल देंगे। 110 वोल्ट डालने के बाद ये हमारे जैसे स्टॉप पुश बटन ऑन करेंगे तो ये हमारे स्ट्रिप पे पावर 110 वोल्ट का आ जाएगा। उसके बाद क्या होगा, जैसे ही ये ऑफ पुश बटन दबाएंगे तो ये 110 वोल्ट का वोल्टेज जो है यहाँ ब्रेक हो जाएगा और यहाँ पे आना बंद हो जाएगा। उसके अलावा ये जो आप छः पुश बटन देख रहे हैं इसमें टर्मिनेशन कर देना है, पहले पे अप डाउन का, दूसरे पे ईस्ट वेस्ट का, तीसरे पे नॉर्थ साउथ का। इस तरीके से हमारा छः कॉन्टैक्टर का कनेक्शन हो जाएगा और यहाँ पे स्टार्ट का कनेक्शन हो जाएगा 110 वोल्ट। और जो स्टार्ट का कॉन्टैक्टर हो रहा है उसको हम सप्लाई देंगे, उसके कॉइल को सप्लाई देंगे, वो हम अपना स्ट्रिप से देंगे, जिससे क्या होगा कि जैसे हम स्टार्ट यहाँ पे ऑन करेंगे पुश बटन, तभी हमारा स्टार्ट का कॉन्टैक्टर लग जाएगा और जैसे स्टॉप दबा देंगे तो स्टार्ट का कॉन्टैक्टर बंद हो जाएगा। फ्रेंड्स ये रिमोट लगाने का ये फ़ायदा है कि जो हम नॉर्मल रिमोट मैंने दिखाया हुआ अपने पहले वीडियो में, उसमें दिखाया हुआ कि होल्ड सर्किट बनाने के लिए मैंने वायर जो यूज किया तीन तीन वायर यूज किया है। एक को एन ओ पे एन सी पे आएगा, फिर उसके कॉमन पे आएगा और एन ओ पे आएगा, मतलब तीन वायर यूज होते हैं एन ओ एन सी में होल्ड सर्किट के साथ। इसमें आपको सिंपल एक ही वायर यूज करना है। तो इसमें क्या होगा कि रिमोट में हमें वायर की कम जरूरत पड़ेगी, मल्टी जितने ज़्यादा कोर का वायर नहीं चाहिए हमें। इसमें हमें बस आपको बताता हूँ कितने कोर का वायर चाहिए। तो यहाँ पे हमें आठ कोर का वायर चाहिए। तो चलिए वायरिंग डायग्राम समझते हैं अब इसकी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने दिखाया हुआ है, देखो आप छः कॉन्टैक्टर हैं हमारे up down east west north south के, एक ट्रांसफार्मर 110 वोल्ट का और एक कॉन्टैक्टर है स्टार्ट का कॉन्टैक्टर। तो सबसे पहले मैंने 110 वोल्ट जो है हमारे ट्रांसफार्मर से होते हुए इस पॉइंट पे दे दिया। अब जैसे इसको ऑन करेंगे तो स्ट्रिप पे पावर आएगा, स्ट्रिप पे पावर आते ही हमारा स्टार्ट का कॉन्टैक्टर ऑन हो जाएगा।
और स्ट्रिप पे स्टार्टर कॉन्टैक्टर ऑन हो गया, सारी जगह सप्लाई चला गया सारे कॉन्टैक्टर के इनपुट पे। अब क्या होगा कि कोई भी पुश बटन दबाएंगे, up down east west north south जैसे वो दबाएंगे तो उसके कॉन्टैक्टर कॉइल को सप्लाई मिल जाएगा, हमारा वो कॉन्टैक्टर ऑन हो जाएगा, मोटर मोटर हमारा उस उस तरीके से काम करने लगेगा। तो फ्रेंड्स इजीली इस तरीके से हम इसकी वायरिंग कर सकते हैं। तो वायरिंग मैंने यहाँ किया हुआ है और इसमें ड्राइंग के हिसाब से भी समझा दिया कि यहाँ इसकी वायरिंग कैसे करनी है। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। और फ्रेंड्स अगर कोई भी प्रॉब्लम हुआ होगा इस वीडियो में तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं इसके वायरिंग से रिगार्डिंग, मैं वहाँ इसका रिप्लाई करूँगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए फ्रेंड्स। धन्यवाद, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में।